आपको स्वागत है और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं निसान मैगनाइट की क्रेश टेस्ट रेटिंग के उपर जी हां दोस्तो हाल फिलाल में निसान ने मैगनाइट को लॉंच किया है और काफी लोगों का प्यार मिल रहा है काफी बुकिंग्स मिल रही है सेल्स काफी अच्छे होने की निसान को उमीद है और कहीं ने कहीं वेटिंग पीरियड आट महीने का मिले लगा है और इसमें चार चांद तब लग गये थे जब दिसंबर 2020 में एसियन एंसी एपी द्वारा क्रेस्ट टेस्ट किया गया था और इसकी गोश्रा कर दी गई थी कि नि रेटिंग मिली है आपको बता दें कि ये जो वेरियंट है ये टॉप वेरियंट देखने में लग रहा है इसमें दो एयर बैक दिख रहे हैं आईसोफिक्स चाइल्ट सीड दिख रही है एबीएस एबीडी एसपी ट्रैक्शन कंट्रोल ब्रेक एसस जैसे सेफटी फीचर इ वहीं अगर इसके क्रेस्टेस्ट को आप देखें तो फ्रंट से भी किया गया है इसका क्रेस्टेस्ट साइड इंपक्ट टेस्ट भी इसमें किया गया है वहीं अडल ओक्यूपेंट की बात करें तो 39.2 का रेटिंग मिली है और चाइल्ड सेफटी में इसको 16.31 की हुई थी लेकिन उतनी सफलता नहीं मिली थी अब मुझे लग रहा है जो निसान ने शुरुवात की है एक बजट कॉंपेक्ट SUV के रूप में मैगनाइट को लाँच करके और उपर से जो ये अच्छी सेफटी रेटिंग मिल रही है मुझे लग रहा है इसमें अब चार चा 9000 के बीच में इसके सारे वेरियंट आ जाते हैं इस पे पर्टिकुलर वीडियो भी मैं बना चुका हूँ जो उपर आई बटन में आ रहा है और वीडियो के अंत में भी मैं उसका थमनिल शेयर कर दूँगा उसमें आपको फीचर्स भी पता चल जाएंगे कि निसान मेगना कर दो कर दो